हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग organic chemistry से कुछ एडवांस्ड प्रॉब्लम्स करेंगे और जो टॉपिक होगा इस वीडियो के लिए वो Amines का टॉपिक होगा और हम लोगों ने प्रॉब्लम solomon बुक से लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और करते हैं कुछ प्रॉब्लम्स Amines के चैप्टर से। तो जो पहला प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम नंबर 20.42 solomon बुक का है। इस प्रॉब्लम में कहा जा रहा है ethanol amine and di ethanol amine, जिसका कि फार्मूला आपको दिया हुआ है, are used commercially to form emulsifying agents and to absorb acidic gases. Propose synthesis of these two compounds. आपको दो कंपाउंड दिया हुआ है, ethanol amine and di ethanol amine. आपको इस दोनों कंपाउंड के बनाने के लिए क्या मेथड यूज करिएगा, क्या आप रिएजेंट क्या रिएक्टेंट यूज करिएगा और कैसे इसको प्रिपेयर करिएगा, इसके बारे में आपको बताना है। तो चलिए पहले हम लोग बनाते हैं इथेनॉल amine को। तो पहला पार्ट में आपको दिया हुआ C H two, C H two, N H two यहाँ पे है। इथेनॉल amine एक साइड में ओ एच ग्रुप लगा हुआ है और दूसरे साइड में एन एच टू ग्रुप लगा हुआ है। यही है आपका इथेनॉल amine. आप सोचिए कैसे बना सकते हैं इसको। ऐसा लगता है कि इसमें इधर एन एच टू है, यानी अमोनिया से आया होगा, यानी कहीं ना कहीं इस रिएक्शन में अमोनिया जो है Nucleophilic Attack की तरह काम किया है। दूसरा, दूसरे साइड में एक ओ एच ग्रुप है और दो कार्बन का चेन है। तो ऐसा हमको हिंट मिलता है कि ये मॉलिक्यूल जो है साइक्लिक ईथर यानी epoxide oxirane रिंग से आया होगा, कुछ ऐसा हुआ होगा। C H two, C H two, A आपका oxirane रिंग है। इस रिंग में अमोनिया अगर Nucleophilic Attack कर दे, यानी ए यहाँ पे अटैक करे, ए ओपन हो जाए, तो आपको ये कंपाउंड प्रिपेयर हो जाएगा। तो अब हमको आइडिया लग चुका है कि इसको हम लोग कैसे बना सकते हैं। तो आपको करना क्या पड़ेगा, आपको सबसे पहले एक epoxide या oxirane रिंग लेना पड़ेगा, C H two, C H two, O, और इसको आप रिएक्ट कर दीजिए अमोनिया से। जैसे ही अमोनिया से रिएक्ट करिएगा ये यहाँ आएगा और ये खुल जाएगा। तो ये आपका प्रोडक्ट हो गया सी एच टू, ऑक्सीजन पे माइनस चार्ज आ जाएगा क्योंकि एक बॉन्ड पेयर इधर आया है, और यहाँ अमोनिया पे आपका नाइट्रोजन पे बेसिकली आपका प्लस चार्ज आ जाएगा। आप चाहें तो कैलकुलेट कर सकते हैं फॉर्मल चार्जेज को।
नेक्स्ट स्टेप में आप क्या कर सकते हैं, इस फॉर्मल चार्ज को रिलीज कर सकते हैं। कैसे रिलीज करिएगा, यहाँ नाइट्रोजन के पास प्लस चार्ज है, यानी एक H plus लूज कर दे और ये H plus gain कर दे, यानी इसको हम लोग बोलते हैं इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन एक्सचेंज। इसी मोलिकुल में एक एटम जो है H plus को लूज कर रहा और दूसरा एटम जो है H plus को गेन कर रहा, ऐसे बात को हम लोग बोल सकते हैं इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन एक्सचेंज। अगर ऐसा हो जाए तो फाइनली आपको क्या बनेगा, इंट्रामोलिकुलर अगर प्रोटॉन एक्सचेंज होगा तो आपको यहाँ सी एच टू, यहाँ ओ एच कन्वर्ट हो जाएगा, यहाँ पे C H two N H two convert हो जाएगा, यानी आपको जो भी बनाना था वो बन चुका है। अब दूसरा वाला देखिए, दूसरा वाला जो है वो है di ethanol amine. Same ही टाइप का कंपाउंड है, केवल अंतर इतना पड़ा है, N हो गया यहाँ पे C H two C H two O H और यहाँ पे फिर लगा हुआ है C H two C H two O H. कैसे बनाइएगा इसको, एक कंपाउंड देखिए जो आपने पहले बनाया उससे मिलता जुलता है, केवल इस साइड का तो पूरा ही मिलता है C H two O C H two O H और इधर भी C H two C H two O H. केवल अंतर इतना ही है कि यहाँ नाइट्रोजन पे एक हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन लॉस हो चुका है। तो इससे एक हिंट ये मिल रहा है कि लगता है कि epoxide रिंग पे दो बार अटैक हुआ, यानी एक बार अमोनिया का, एक बार अमोनिया से जो प्रोडक्ट बना उसका अटैक हुआ epoxide रिंग पे। कहने का मतलब ये हुआ, जो आपको पहला स्टेप में जो फाइनल प्रोडक्ट बना उसको एक बार फिर से आप epoxide रिंग के साथ अटैक करवा दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपके पास है C H two O H C H two N H two और इसको एक बार फिर से आप oxirane रिंग पे अटैक करवाइए। क्या होगा, यहाँ पे लोन पेयर है, ये लोन पेयर यहाँ अटैक करेगा, ये बॉन्ड इधर ओपन हो जाएगा। अगर ऐसा करिएगा तो ये हो जाएगा सी एच टू ओ एच और यहाँ पे हो जाएगा सी एच टू एन है और दो हाइड्रोजन है, हम इसको दिखा रहे हैं, यहाँ पे फॉर्मल चार्ज पॉजिटिव आएगा और ये जो नाइट्रोजन है अब कनेक्ट हो जाएगा सी एच टू से और ये C H two O minus में चेंज हो जाएगा। फिर क्या होगा नेक्स्ट स्टेप में इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन एक्सचेंज, जो कि हम लोग पहले कह चुके हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में इसका आपका इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन एक्सचेंज, यानी ऑक्सीजन पे H plus चला जाएगा और यहाँ के नाइट्रोजन से जो है H plus release हो जाएगा। तो इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन एक्सचेंज अगर हुआ तो ये फाइनली आपको जो बनना चाहिए था, जो आपको डिजायर्ड था, वही बन जाएगा। O H C H two N और एक हाइड्रोजन यहाँ बचा रह जाएगा और इधर आ जाएगा C H two C H two O H. तो बेसिकली आप पहला रिएक्शन का जो प्रोडक्ट है उसको एक बार फिर से oxirane रिंग से रिएक्ट कर दीजिए और फाइनली इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन एक्सचेंज करिएगा तो आपको डिजायर्ड कंपाउंड प्रिपेयर हो जाएगा। सो नेक्स्ट प्रॉब्लम जो है वो solomon बुक का प्रॉब्लम नंबर 20.43 है। इस प्रॉब्लम में आपसे कहा जा रहा है डाई इथाइल प्रोपायोन, जिसका कि आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर दिखा दिया गया है, is a compound used in the treatment of anorexia. Propose a synthesis of diethyl propion starting with benzene and using any other needed reagents. आपको ये कंपाउंड बनाना है और क्या-क्या चीज़ यूज कर सकते हैं, आप बेंजीन यूज कर सकते हैं and other reagents plus other reagents required, other reagents जो भी आपको रिएजेंट लगेगा इसको यूज कर सकते हैं। कैसे बनाइएगा इसको, एक बार फिर से मोलिकुल को बाइसेक्ट करके देखिए। जब भी आपको प्रिपरेशन का क्वेश्चन हो तो फाइनल मोलिकुल में देखिए कि क्या-क्या चेंजेज आ रहा है, क्या-क्या, कैसे उसको आप इनिशियल से पहुंच सकते हैं। चूँकि ये चैप्टर amine का है तो एक हिंट आपको और लगता है कि यहाँ पे ऐसा है कि कहीं ना कहीं नाइट्रोजन का Nucleophilic Attack हुआ है, इस कार्बन पे नाइट्रोजन का Nucleophilic Attack हुआ है, यानी एक जो पार्ट है वो N C H two C H three और C H two C H three hydrogen और यहाँ पे लोन पेयर है। इधर साइड का जो पार्ट है वो इस मोलिकुल से आया है। दूसरा पार्ट इधर ऐसा लग रहा है कि बेंजीन पे इलेक्ट्रोफिलिक अटैक हुआ है, यानी एक बेंजीन है उस पे इलेक्ट्रोफाइल का अटैक हुआ। अब इलेक्ट्रोफाइल क्या है, ये वाला जो पार्ट है सेकेंड पार्ट, वो इलेक्ट्रोफिलिक पार्ट है, यानी कि आपको एक इलेक्ट्रोफाइल इससे जनरेट करना पड़ेगा तो करस्पॉन्डिंग एसिड क्लोराइड आप ले सकते हैं। जैसे आप इसका क्या ले लेते हैं, आप ले लेते हैं यहाँ पे C H three C H two C O C L, एक कंपाउंड ले लीजिए। अब आप देखिए इतना सारा हिंट आपको मिल गया, इस हिंट से अब आप बनाने की कोशिश करिए। तो पहला क्या करना पड़ेगा आपको, फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन करना पड़ेगा, क्योंकि आपको बेंजीन रिंग में C H three C H two C O group को जोड़ना है। तो बेंजीन लीजिए और इसको फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन कर दीजिए। तो जो दूसरा मॉलिक्यूल है उसी को हम लोग एक बार फिर से ऐसे लिख दे रहे हैं, सेमी मॉलिक्यूल है C H three C H two, एक कार्बन दो कार्बन सी ओ और यहाँ पे सी एल। इसको A L C L three के साथ हमने रिएक्ट किया। ये फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन है। यहाँ पे हम इसके मैकेनिज्म पे नहीं जाएंगे, डायरेक्टली प्रोडक्ट लिख देते हैं। क्या हो जाएगा, किसी पोजीशन पे ए ग्रुप जा करके जुड़ जाएगा, एसाइल ग्रुप जुड़ जाएगा, या कहें कि फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन हो जाएगा। तो फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन होगा तो कुछ आपका ऐसा प्रोडक्ट आ जाएगा। अब देखिए इस कार्बन पे आपको नाइट्रोजन का अटैक कराना है। ये तो तभी संभव है जहाँ जहाँ पे कुछ अच्छा लिविंग ग्रुप बन जाए। तो इस अच्छा लिविंग ग्रुप बनाने के लिए आपको कोई एक हैलोजन अटैच करना पड़ेगा। अल्फा हैलोजिनेशन का आपने नाम सुना होगा, ये अल्फा कार्बन है, इस पे कुछ हैलोजिनेशन करना, अल्फा हैलोजिनेशन, तो कौन सा रिएजेंट यूज करते हैं आप? रिएजेंट यूज करते थे bromine in the presence of phosphorus. अगर ऐसा करिएगा तो अल्फा पोजीशन पे एक हैलोजन ग्रुप जा करके जुड़ जाएगा, यानी प्रोडक्ट आपका कुछ ऐसा होगा। यहाँ पे आपका सी डबल बॉन्ड ओ है और यहाँ पे कोई हैलोजन जैसे ब्रोमीन आपने रखा तो ब्रोमीन जाके जुड़ जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप तो आसान है, ए मॉलिक्यूल का अटैक करा दीजिए। तो आप ले लीजिए यहाँ पे H, nitrogen, hydrogen, C H two, C H three, और ये दो बार है तो इसको हम लोग ऐसा लिख देते हैं, एक ऊपर लिख देते हैं C H two, C H three. यानी क्या होगा, इस लोन पेयर का यहाँ पे अटैक होगा और सेम ही टाइप पे ब्रोमीन ग्रुप क्या हो जाएगा, ब्रोमीन वहाँ से भाग जाएगा। तो आप कहें कि यहाँ पे अटैक होगा और ब्रोमीन भाग जाएगा। बाद में एक H plus आएगा, बेसिकली जो इस नाइट्रोजन पे फॉर्मल चार्ज आएगा, फिर बेस के द्वारा आप H plus को वहाँ से रिलीज कर सकते हैं। तो यहाँ क्या हो गया, ये हो गया आपका सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे जाकर के नाइट्रोजन जुड़ जाएगा और एक हाइड्रोजन होगा, इस पे फॉर्मल चार्ज होगा C H two C H three और इधर साइड में भी C H two C H three group लगा हुआ होगा।
चूँकि मीडियम बेसिक है इसलिए आप यहाँ से एक H plus release कर सकते हैं। तो आपको इसी कंपाउंड का एक मॉलिक्यूल लेकर के आप H plus को यहाँ से लूज कर दीजिए, C H two C H three, तो ये बेसिकली बेसिक मीडियम है, H plus को ले देगा तो फाइनल प्रोडक्ट आपको यही कंपाउंड मिल जाएगा। तो फाइनल जो है आपको जो प्रोडक्ट बनाना था, यहाँ पे benzene ring C double bond O N और इधर पे C H two C H three दो बार लगा हुआ है और इस नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर है। तो यही कंपाउंड आपको बनाना था। सो नेक्स्ट प्रॉब्लम जो है वो है प्रॉब्लम नंबर 20.44, ये solomon बुक का प्रॉब्लम है। इसमें कहा जा रहा है, फिर एक बार प्रिपरेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम है। Using as starting materials two chloropropanoic acid, aniline and two naphthanol, propose a synthesis of naproanilide, anilide, a herbicide used in rice paddies in Asia. तो आपको एक कंपाउंड दिया गया है नेप्रोएनिलाइड, इसको आपको प्रिपेयर करना है। और आपको क्या-क्या चीज़ें दी गई है, आपको दिया गया स्टार्टिंग मटेरियल में two chloropropanoic acid, propanoic acid क्या हो जाएगा, C H three C H, दूसरा पोजीशन पे क्लोरो ग्रुप लगा हुआ सी ओ ओ एच, एक तो ये दिया गया आपको, और दिया गया एनिलीन, बेंजीन रिंग होगा यहाँ पे, और एक एन एच टू ग्रुप लगा हुआ है, तो आपको एक एनिलीन दिया गया है। एंड टू नेप्थेनॉल, इसको हम लोग बोलते हैं टू नेप्थेनॉल। ये जो कंपाउंड यहाँ पे लिख रहे हैं, आपको ऐसे याद तो नहीं रहना चाहिए, मगर इस प्रॉब्लम में दिया नहीं है, तो मान लीजिए आपको दिया रहता तो नेप्थेनॉल का स्ट्रक्चर, टू नेप्थेनॉल का स्ट्रक्चर आपको दिया रहता तो आसानी से आप बना सकते थे। अगर नहीं दिया है तो आप रेफरेंस के रूप में इसको मानिए कि ये टू नेप्थेनॉल मॉलिक्यूल यहाँ पे है। बेसिकली इसका हिंट आपको ये जो बनाना है उससे भी मिल जाता कि टू नेप्थेनॉल का क्या स्ट्रक्चर होगा, वो आप निकाल सकते थे, बट वो लास्ट में पता चलेगा आपको। तो ये तीन रिएजेंट दिया हुआ है, इससे आपको ये वाला मॉलिक्यूल बनाना है। कैसे बनाइएगा, एक बार फिर से वही आइडिया हम लोग करेंगे। इस जो फाइनल मॉलिक्यूल इसको बाइसेक्ट करेंगे, डाइसेक्ट करेंगे, यानी तोड़ के देखेंगे कैसे आया होगा। देखिए ये वाला जो पार्ट है मॉलिक्यूल का, ये लग रहा है कि एनिलीन से आया है, और ये वाला पार्ट ऑक्सीजन के साथ में ये जो है किससे आया है, टू नेप्थेनॉल से आया, यानी इससे ए वाला पार्ट इससे आया और बीच वाला जो पार्ट है वो इस मॉलिक्यूल से आया, क्योंकि यहाँ भी दो कार्बन है, या कहें तीन कार्बन है, एक दो तीन कार्बन, और यहाँ भी तीन कार्बन है। यानी कि ऐसा लगता है कि एनिलीन का इस पे अटैक हुआ है, मगर अभी तो अटैक हो नहीं सकता क्योंकि सी ओ ओ एच है, तो इसको एक अच्छा ग्रुप बनाते हैं जिस पर कि एनिलीन का अटैक हो। उसके बाद इसको अटैच कर लेंगे और फिर इसके बाद इस मॉलिक्यूल से इसको कनेक्ट करने का सोचेंगे। तो पहला स्टेप में हिंट हमको ये मिल रहा है कि एनिलीन का इस मॉलिक्यूल पे अटैक कराना है, प्रोपानोइक एसिड से जो रिलेटेड मॉलिक्यूल है उस पर अटैक करना है, मगर उसको अटैक करने के लिए उस पर एक अच्छा लिविंग ग्रुप बनाना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे? तो आपको जो मॉलिक्यूल दिया हुआ है वो है C H three C H C L C O O H. हम क्या करते हैं, इसको S O C L two के साथ रिएक्ट कर देते हैं। S O C L two के साथ अगर रिएक्ट करिएगा तो क्या होता है, जो ओ एच है वो सी एल में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये हो जाएगा C H three C H C L C O C L, इसमें कन्वर्ट हो गया। अब इस पे आप एनिलीन का अटैक कर सकते हैं। तो इसको नेक्स्ट स्टेप में इसको रिएक्ट कर दीजिए एनिलीन से, एन एच एच। क्या होगा, यहाँ जो लोन पेयर है वो इस कार्बन पे अटैक करेगा, ओपन करेगा, रिटर्न होगा, यहाँ से क्लोरीन भाग जाएगा। तो सारा स्टेप अगर आप कर दीजिएगा तो ये हो जाएगा C H three C H C L यहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया सी ओ और यहाँ पे एन और इधर पे बेंजीन रिंग लगा हुआ, हम शॉर्ट में पी एच लिख देते हैं। अगर आपको दिक्कत हो रही है तो हम पूरा रिंग भी लिख सकते हैं, तो पूरा रिंग ही लिख देते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। और यहाँ पे एन एच एच प्लस, क्योंकि नाइट्रोजन पे फॉर्मल चार्ज आ जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में एक को आपको ए वाला मॉलिक्यूल जोड़ना है, टू नेप्थेनॉल। तो पहले तो आप नाइट्रोजन पे जो प्लस चार्ज है उसको हटा लीजिए, यानी बेसिक किसी बेस से रिएक्ट कर दीजिए, या इसको बेसिक मीडियम में इस सॉल्यूशन को डालिए तो क्या होगा, जो यहाँ से H plus है वो ख़त्म हो जाएगा। तो ये जो बेस है H plus ले लेगा। तो ये आपका product C H three C H C L C O N H और इधर आपका एक बेंजीन रिंग लगा हुआ है। अब नेक्स्ट स्टेप में इसको क्या कीजिए, इसको रिएक्ट कर दीजिए टू नेप्थेनॉल से बेसिक मीडियम में, यानी आप ए रखिए, टू नेप्थेनॉल है, और मीडियम आपका कैसा है, बेसिक, यानी बेस के प्रेजेंस में इसको रिएक्ट करिए तो क्या होगा, चूंकि मीडियम बेसिक है तो यहाँ जो OH है वो O minus में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हो क्या जा रहा है यहाँ पे, आपको ए मॉलिक्यूल दिया हुआ था C H three C H C L C O N H and यहाँ पे पी एच मॉलिक्यूल है और ये मीडियम बेसिक है तो इसका क्या हो गया, इस कंपाउंड में O minus आ गया। इसको हम लोग यहीं पे लिख के दिखाते हैं ताकि नेक्स्ट स्टेप में इसको अटैक कर देंगे हम लोग। तो ये O minus हो गया, ऑक्सीजन पे एक निगेटिव चार्ज आ गया। जैसे ही आया ये क्या करेगा, इस पे अटैक कर देगा और इस क्लोरीन को अच्छा लिविंग ग्रुप पे भगा देगा। तो ए अगर ऐसा करे तो ये हो गया C H three C H और यहाँ पे ऑक्सीजन जुड़ जाएगा और ये जो ऑक्सीजन है दो बेंजीन रिंग से कनेक्टेड है, एक रिंग इधर है आपका, एक रिंग इधर है, इससे कनेक्टेड हो गया और यहाँ पे सी ओ एन एच और यहाँ पे एक बेंजीन रिंग है, आप चाहे तो पी एच लिख दीजिए, फिनाइल ग्रुप लिख दीजिए। तो ये आपका फाइनल प्रोडक्ट हो गया, यही आपको बनाना था। अब देखिए यही चीज़ है, इसी को दूसरे तरीके से लिखा है, आप चाहें तो इसी को सजा के लिख सकते हैं। इसको इधर लिख दीजिए, इसको अगर आप अच्छे से लिखिएगा तो क्या दिखेगा आपको, दो बेंजीन रिंग है पहले और यहाँ पे एक ऑक्सीजन है और ए ऑक्सीजन है जो इस कार्बन से कनेक्टेड है, तो ए ऑक्सीजन एक कार्बन से कनेक्टेड है और एक कार्बन एक सी एच थ्री से कनेक्टेड है, C double bond O N H और यहाँ पे एक फिनाइल ग्रुप लगा हुआ।